बढ़ते हैं अगली खबर की ओड़ कुए में गिरे वरद्धा पांच घंटे तक डंडे की सहारी लचकी रही देवदूद बन कर आया मान से फिरोजाबाद में बिमार युवक जाको राखे साईयां मार सके न कोई ये कहावत फिरोजाबाद के नगला खंगर छेतर के गाओ खेड़ा खुर्द निवासी 65 साल की बुजर्ग महिला सुमवती के लिए सच सावित हो गए वो ध्वार को अपनी बकरी की तलाश करने गई वरद्धा एक सूखे कुए में गिर गई थी और गनीमत रही कि उनका डंडा कोई के अंदर फस गया और विद्धा उसे पकड़ कर लटक गई करीब पाँच घंटे के बाद वहां घूम रहे एक मांसिक रूप से विमार यूवक ने कोई से बचाओ बचाओ चला कर बहिला की आवास सुनी इसके बाद वो शोर मचाते हुए गाओं की तरफ भागा यूवक का शोर सुनकर गाओं के पास खेतों में कामर कर रहे लोग मौके पर दोड़ पड़े उन्होंने कुए के अंदर जाकर देखा तो विर्धा को कुए में डंडे के सहरे लटकी वी थी और लोग ने उसे कुए से बाहर निकाल कर अस्पताल ले गए और वहीं विर्धा गुरुवार को अस्पताल से अपने घर लोटाई और नगला खंगर शेत्र के गाओं खेडा खुर्द निवासी सोमवती पतनी छकोडी वुद्वार की दुपहर को बकरी चराने नहर किनारे गई थी उनकी एक बकरी कुए में गिर गई और बकरी की तलाश करते हुए वृधा नहर किनारे सोने लाल के खेत में बनी सुखे गाओं के पास कुए के पास पहुँची और खुद को गिर गई इस दोरान महिला के हाथ में जो डंडा था वो कुए के अंदर फस गया और वृद्धा उस डंडे को पकड़ते हुए कुए में लटा गई और शाम के पांच बजे करीब एक मांसिक रूप से बिमार युवक कुए के समी पहुचा तो कुए के अंदर से आती आवास को सुनकर क कुए में भूत बोलते हुए खेतों की ओड़ पड़ा उसकी बात सुनकर ग्रामीनों ने कुए में जहांका तो व्रिधा दंडे को पकड़े लटकी वी थी ग्रामीनों ने रसी डाल कर व्रिधा को कुए से निकालो और नीजी अस्पताल ले गए गुरुवार को व्रिधा अपने घर पहुंची और पूरी बात बताई उसकी बकरी कुए में अंदर मर गई